Hello everyone, welcome to my channel Sonali Monitor आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि Amazon Prime ने अपना एक नया फीचर यूजर प्रफाइल लॉंच किया है Netflix की तरह ही Amazon Prime में भी आपको एक यूजर प्रफाइल की ओप्शन देखने के लिए मिलेंगी जिसमें की आप अपनी अलग-अलग प्रफाइल कर सकते हैं अपने फैमिली मेंबर्स की अगर आप किसी फ्रेंड सर्कल के साथ अपना ये प्राइम मेंबर्शिप शेयर करते हैं तो आप अपनी अलग-अलग प्रफाइल बना सकते हैं इसमें आपको एक kids की default profile मिलेगी जिसमें कि आपको 12 साल से कम उम्र के बच्चों का content उपलब्ध होगा तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी कि आप किस तर इस emotion prime membership में अपनी profile create कर सकते हैं इससे पहले मैं वीडियो को start करूँ अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को subscribe और इसका bell icon बटन दबाना मत भूलिएगा चलो फिर अब हम start करते हैं इसके लिए सबसे पहले दोस्तो आपको अपनी prime video में चले जाना है जैसे आप prime video की app को open करेंगे यहां आपको नीचे my stuff की option दिखाए देगी आपने इस पर click कर देना है उसके बाद Creating profile की option दिखाए देगी प्रफाइल पर आप जिसकी profile नाम से profile बनाना चाहते है वो नाम यहां आप लिख दीजिए उसके बाद आपने save पर click कर देना है अब आप देखेंगे, successfully added sonali amazon profile to prime video, कि अब मेरी जो profile है वो यहाँ पर add हो चुकी है, यह देखें sonali kids यह आपको मेरी profile दिखाई दे रही है, जैसी मैं यहाँ पर sonali पर click करूँगी, जो सारी यह movies है, मेरी profile पर यहाँ open हो जाएंगी, अब यह मेरी sonali से नाम से मेरी profile open है, देख कर सकते हैं, कुछ भी, अगर आप दुबारा किसी और की profile में जाना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपने जैसे यहाँ पर मैंने क्लिक किया, आप देखेंगे, अब यहाँ पर दूसरी profile open हो गई है, अगर आप kids की profile में जाएंगे, आपको सिफ 12 साल से कम उम्र के बच्चों का content यहाँ आपको देखने के लिए मिलेगा, देखेंगे, सारे बच्चों की जो भी है, आपको kids वीडियो ही यहाँ पर देख पाएंगे, अगर आप किसी की profile को delete करना चाहते हैं, तो आपने manage profile पर जाना है, मैंने पर जाकर यहाँ पर जैसे मैं सुनाली पर edit पर क्लिक करती हू यहाँ आपको remove profile की option मिल जाएगी, जस्ट आपने delete पर क्लिक करना है, उसके बाद yes पर, अब आपकी profile delete हो जाएगी, यह देखिए my stuff में जाओंगी, तो आपको यहाँ पर सुनाली नाम से profile दिखाई नहीं देगी, इस तरह अगर आप profile delete करना चाहते हैं, तो आप profile delete भी कर सक सकते हैं, इस तरह दोस्तों आप अपनी अलग अलग user profiles यहाँ पर बना सकते हैं, और अपने friend circle के साथ अपना prime member share कर सकते हैं, अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है, तो इससे ज्यादा से ज्यादा like और share करे, thank you for watching my channel